Hello guys welcome back to our channel. So मैं शादी का ब्लॉग के बाद यहाँ पे रुक गई थी कुछ दिन। सो, मैंने सोचा कि इसको कंटिन्यू करते हैं। काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ गई थी जिसके वजह से टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो अब सब क्लियर है। मैंने सोचा कि पहले इस ब्लॉग को ख़त्म करते हैं। ये जो है फ़ोन में ऐसे रखा रखा ही रह जाएगा नहीं तो। तो फटाफट से चले आज का आपको ये है एक्चुअली मैं ये रिसेप्शन का लुक है मेरा। तो हम जा रहे हैं रिसेप्शन के लिए जो है आज और यहाँ पे मैंने नवाफ़ और नूहा को भी रेडी कराया है बट नूहा यहाँ पे इतनी बुरी तरह से गंदा हो गई, वो गिर गई और पूरा कपड़ा उसका देख सक रहे हो, पूरा एकदम से गंदा हो गया है। सो मुझे इसको फटाफट से साफ़ करना पड़ेगा और मुझे यहाँ पे उसको सर्दी भी हुआ पड़ा था उस टाइम पे जब शादी का माहौल चल रहा था, हम तीनों का ही तबीयत ख़राब था। मेरा शादी के एक दिन बाद ख़त्म हुआ, ये रिसेप्शन के बाद मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, जिसके वजह से ही मेरे ब्लॉग्स थोड़ा सा लेट चल रहे थे। और उसके बाद फिर नुहा को मैंने यहाँ पे साफ़ किया और इसको भी, नवाफ़ को भी दोनों को सर्दी हुआ पड़ा था, पर मुझे कुछ समझ नहीं आया था मैं किससे क्लीन करूँ तो मैंने वाइप से ही पूरा यहाँ पे धूल पूरा लग चुका था और मेरे पास उतना टाइम नहीं था कि मैं वापस से जाके चेंज करूँ तो मैंने उसी कपड़े को रहने दिया और फिर इसी से पूरा अच्छे से क्लीन कर दिया और जाके उसके बाद हम यहाँ से निकल पड़े। तो और एक चीज़ क्या हुआ, जब हम निकले थे घर से, मैंने नवाफ़ को ना कुछ कपड़े और शूज़ पहनाए थे, बट मैं उसे ध्यान नहीं दी थी कि वो क्या पहन के था। तो मुझे यहाँ पे पता चला कि उसने चप्पल पहन के आ गया है। और तो मैंने कहा नवाब से, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? <laughs> क्या तुम्हें मेरी नाक कटवानी है? तो इसने कहा कि हाँ मैं आपका नाक काट दूँगा। तो यही वो इशारा कर रहा था और वो चप्पल पहन के आ गया था। खैर, इससे कभी नाक नहीं कटने वाली है, बस ये बातों के लिए होता है। उसके बाद चले मैं अपनी भाभी से मिलवाती हूँ। और ये रही हमारी प्यारी दुल्हन जो हँसते हुए बहुत प्यारी लग रही थी। उसके बाद चले गए मैं यहाँ पे और भी चीज़ों को भी दिखाती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे जो है सारे जो है केटर्स जो है अपना सब्ज़ी काट रहे थे जो कि हमारे आज नाश्ता के लिए बनने वाले हैं।
लंच।
और ये सारे मेरी भाभी का सामान। तो मैंने सोचा कि मैं जब इसे देखने जा रही हूँ तो मैं आप सबको भी दिखा ही दूँ। तो यहाँ पे कुछ इस तरह के सामान रखे हुए हैं जिसको भी सेट करना बाकी है, ये धीरे धीरे हो जाएगा मैनेज। तो बस फिर यहाँ से मैं निकल ही रही थी, बट इन्होंने कुछ बोला, बट मुझे इतना समझ नहीं आया क्या बोला, बट कुछ बोला कि मैं वीडियोस बना रही हूँ, उसी के बारे में लोग डिस्कस कर रहे थे। खैर उस बात को छोड़ते हैं। उसके बाद हम आए ऊपर छत पे और यहाँ पे मेरी कज़न सिस्टर लोग हैं जिसके साथ मैं खूब सारी मस्ती की। और जो है ये मेरी ऐसी कज़न सिस्टर है जिसके साथ हम दोनों हम दोनों एक साथ पले बड़े पले बड़े और खूब सारे एंजॉय किए, classmate, class friend, best friend हर कुछ है। सो इसके साथ मैं खूब सारी मस्ती कर रही थी, बट इसको फेस दिखाना अलाउ नहीं है, सो मैं इसीलिए फेस नहीं दिखा रही। अलाउ इतना भी नहीं है कि अलाउ नहीं है, बट इसको ही पसंद नहीं कि फेस दिखाऊं, सो इसीलिए मैं इसका फेस नहीं दिखाऊंगी। और जो है यहाँ पे हम लोग खूब सारी खूब सारी खूब सारी क्योंकि हम लोग बहुत दिन बाद मिले थे और इस तरह का भी मौका बार बार नहीं मिलता है और क्योंकि वो भी रहती है कहीं और, मैं भी कहीं और, फिर बाकी जितने सारे भी सिस्टर लोग हैं, उनसे भी हमेशा ऐसी मुलाकातें, मूल मुलाकातें जो भी है सब नहीं होती है। तो हम लोग बहुत दिन बाद मिले थे, सबको इकट्ठे हुए थे, बहुत मज़ा आ रहा था। वैसे भी शादियों के टाइम ऐसा होता है कि आप उस टाइम इंजॉय ही कर सकते हो तो खैर जितना कर सको कर लो। और हमने भी खूब सारी की। उसके बाद यहाँ पे मैंने छत पे कुछ रील्स बनवाए और आ, कुछ अच्छे आए कुछ बुरे आए बट कुछ बहुत अच्छे आए। उसके बाद नवाब भी आया छत पे, उसे भी बनानी थी वीडियोस तो मैंने सोचा कि ठीक है, तुमको भी बनाना है तो बना। वैसे भी ऐसा होता है कभी भी अगर ब्लॉग या मैं कुछ भी शूट करती हूँ, नवाफ अगर वहाँ पे आसपास में नहीं होता है तो वो बाद में कहता है कि मैं यहाँ पे क्यों नहीं हूँ, मैं उसके लिए वो अलग से रोता है। तो वो जब आया तो मैंने सोचा कि ठीक है, और यहाँ पे मेरा जो है भाई का बहन का जो बेटा है वो भी था, और तो मैंने सोचा ठीक है मैं इन दोनों के साथ भी एक वीडियो बनाती हूँ। फिर मैंने इन दोनों को कहा मैं तुम्हारे ऐसे हाथ पकड़ूँगी बट तुम दोनों ऐसे करके घूमना। बच्चों के साथ थोड़ा सा मुश्किल होता है बट कर लेता है, बहुत समझदार है आजकल के बच्चे। सो मैं जैसे जैसे कर रही थी दोनों कर रहा था। उसके बाद फिर मैंने इन दोनों को जैसे जैसे इशारा किया वो लोग सब कुछ किया और मेरा बहुत ही परफेक्ट वाला एक रील बन के तैयार हो गया था। उसके बाद यहाँ पे ये दोनों फिर अपने एक दूसरे को हग किया और फिर ये लोग भी अपना खूब इंजॉय किया। उसके बाद ना हमें फिर फटाफट से निकलना था मेरे गाँव जो है मेरे ससुराल के लिए, क्योंकि वहाँ पे जो है पीर साहब आए हुए हैं और हमें मिलने के लिए भी जाना था, तो हम इसीलिए फिर जल्दी से फटाफट से अपना लंच करके फिर वहाँ से निकल पड़े। और दुल्हन से तो मैं आप लोगों को पहले मिलवा चुकी हूँ। यहाँ पे नुहा मेरी सो रही थी पीछे में और <laughs> तो मैं बस नुहा को लेने के लिए आई थी। तो नुहा को लेके यहाँ से हम निकलते हैं और सीधा पहुँचेंगे जो पीर साहब से मिलेंगे तो वहाँ पे ससुराल में जाके पहुँचेंगे। सो गाइज़ हम पीर साहब जो है उनको हम लोग ना प्यार से बाबू हुजूर भी कहते हैं। सो उधर ही हम लोग को जाना है अभी। तो वह यहाँ नुहा सो रही थी, तो ये ना सोते हुए रह गई, इसका मैं चेंज भी नहीं कर पाई उस टाइम क्योंकि ये सो रही थी। तो मैंने सोचा कि चलो ठीक है जब सो ही रही है। और यहाँ पे ना वो वीडियोग्राफ़र जो होता है वो भी आए हुए थे एंड मुझे पिक्चर्स भी क्लिक करवाने थे। ऐसे तो मुझे सबको कह रहे थे कि करवा लो नहीं तो फिर मौका नहीं मिलेगा। खैर क्योंकि मैं वहाँ से निकल रही थी तो फटाफट से मैंने एक आध पिक्चर्स क्लिक करवाए एंड वहाँ से फिर मैं निकल गई। उसके बाद यहाँ पे हम निकल रहे थे और मेरे कुछ कुछ चीज़ें जो है छूट गई थी, मैंने आ, सारी चीज़ें वो दिखा नहीं पाई थी, तो मैंने सोचा कि यहाँ पे जितना कवर हो पाएगा मैं यहाँ पे कवर कर लूँगी। तो बस यहाँ से हम लोग निकलते बनते हैं। उसके बाद रास्ते में सीधा पहुँचे हम लोग देवीगंज का और यहाँ पे भीड़ भी बहुत ज़्यादा लगी हुई थी, एक ट्रक फंस चुका था जिसकी वजह से हम लोग को बहुत हड़बड़ी हो रहा था कि कब पहुँचे।
मेरे हस्बैंड भी कॉल पे कॉल कर रहे थे कि आ रहे हो या नहीं तो मैंने उन्हें कंफर्म किया कि हम आ रहे हैं और फिर हम आगे पहुँच चुके अपने घर सीधा और सामने वाले जो घर है गाइस वहीं पे पीर साहब अभी है और बस थोड़ी देर में हम उनसे मिलेंगे और फिर और मैं ना पीर साहब के पास रिकॉर्ड नहीं करूँगी। और गाइज़ हम ना मिलने के बाद फिर वापस से जाएँगे और आप सबको दुल्हन की विदाई भी दिखाएँगे। विदाई मतलब पग फेरे वाला रस्म लाइक चोटी हमारे ऐसे लैंग्वेज में तो वो वापस से अपने मायके जाएगी। उसके, उसका जो है हम वो भी दिखाएँगे नेक्स्ट वीडियो पे। सो आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा, नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और गाइज़ अभी हम जाएँगे पीर साहब से मिलने और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।